हो जाए कंप्लीट इसे बैक कर लेना है, जायरोस्कोप पे क्लिक करना है, यहाँ पे देख रहे हैं स्टार्ट कर देंगे। स्टार्ट करते ही यहाँ पे सेंटेंस चेंज हो जाएगा, तो बस आपको होम बटन को क्लिक कर दीजिएगा तो आपका रियलमी का कोई भी। तो हेलो एवरीवन, कैसे हो? स्वागत करते हैं फिर से एक और न्यू वीडियो पे। अगर आपके पास कोई भी रियलमी का फ़ोन है और आपके फ़ोन में लॉक लग गया और आप अपने हैंडसेट को अनलॉक नहीं कर पा रहे हो, बार बार परेशान हो गए हो रॉन्ग पासवर्ड डालते डालते, तो फ्रेंड आज की इस वीडियो में आपको मैं एक ऐसा ट्रिक बताने वाला हूं जिससे आप घर बैठे अपने हैंडसेट को अनलॉक कर सकते हो और अपने डाटा को भी रिकवर कर सकते हो। तो आप भी अपने फ़ोन को अनलॉक करना चाहते हो और डाटा को रिकवर करना चाहते हो तो इस वीडियो को पूरा कंप्लीट ज़रूर देखिएगा ताकि आपको सारा डिटेल से आपको समझ में आ जाए। फ्रेंड इस वीडियो को बस एक बार लास्ट तक आपको देखना है और आपको स्टेप बाय स्टेप समझना है। तो आपको करना क्या होता है, आपका फ़ोन में जब लॉक लग जाए तो बहुत ही सिंपल ट्रिक है जिससे आप घर बैठे ही अपने हैंडसेट को अनलॉक कर सकते हो। रियलमी का कोई भी मॉडल हो या कोई भी तरह का फ़ोन हो, रियलमी का कोई भी मॉडल क्यों ना हो। तो चलिए फटाफट मैं वीडियो को स्टार्ट करता हूँ। स्टार्ट करने से पहले यदि आप हमारे चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ ही बेल आइकन भी प्रेस कर लीजिएगा ताकि ऐसा ऐसा वीडियो हमेशा यूट्यूब पे मैं लाता रहूँ। तो फ्रेंड अनलॉक करने का क्या प्रोसेस है मैं आपको बताता हूँ। पहला तो आप अपने हैंडसेट में से सिम कार्ड को निकाल दीजिएगा। देख रहे हैं हम अपने फ़ोन में सिम कार्ड को निकाल रखे हैं पहले से ही, तो आप भी सिम कार्ड को निकाल दीजिएगा। एंड then ये पावर बटन को देख रहे हो आप लोग, पावर बटन को प्रेस करके रखना है आपको, ठीक है। जब तक इस तरह का स्क्रीन पे आइकन नहीं आ जाता तब तक पावर बटन आपको प्रेस करके रखना है। एंड then इसके बाद आपको री स्टार्ट कर देना है। री स्टार्ट होते ही आपका हैंडसेट ऑफलाइन मोड में चला जाएगा। तो इस ऑफलाइन मोड का फ़ायदा आप उठा सकते हो, क्योंकि इस फ़ोन में अगर आप एक बार ऑफलाइन मोड करके थोड़ा सा आप मेथड यूज करोगे सर्विस सेंटर का, तो आप अपने हैंडसेट को अनलॉक कर सकते हो और साथ ही डाटा भी रिकवर कर सकते हो। तो चलिए कैसे अनलॉक करते हैं, वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, स्किप नहीं कीजिएगा, स्टेप बाय स्टेप समझिएगा, ठीक है। तो फ्रेंड अगर आपके पास कोई भी अनदर फ़ोन भी लॉक हो जाए कभी भी गलती से, तो कमेंट कर सकते हो, मैं नेक्स्ट, मैं नेक्स्ट वीडियो में आपके लिए भी वीडियो ज़रूर लाऊंगा, ठीक है। जब हमारा फ़ोन कुछ इस तरह से ओपन हो जाए, हमारा कोई चीज़ काम ना करे, पावर बटन ऑफ करके फिर ऐसे करेंगे, फिर भी हमारा नीचे वाला जो आइकन आता है, होम बटन, बैक बटन या कोई भी, तो आपको सिंपली करना है इमरजेंसी कॉल का पेज ओपन। जब आपका इमरजेंसी कॉल का पेज ओपन हो जाए तब आपको सर्विस सेंटर का मेथड यूज करने, करना है, ठीक है। तो फर्स्ट मेथड क्या है, आपको यहाँ पे एक कोड को डायल करना है अपने हैंडसेट में, ठीक है। तो इस कोड को आप बारीकी से अपने फ़ोन में डायल कर लीजिएगा ध्यान से, जिससे आपका पूरा का पूरा फ़ोन अनलॉक हो जाए। तो ये हमारा अनलॉकिंग कोड है, ठीक है। तो इस कोड को आप कॉपी कीजिए अपने हैंडसेट में। जब कॉपी हो जाए तब इस कोड को हमें एक्टिवेट करना है सर्विस सेंटर से। तो सर्विस सेंटर से एक्टिवेट करने के लिए हमें ये कॉल वाला ऑप्शन का हेल्प लेना होगा। कॉल पे हमें सिंपली क्लिक करना होगा ताकि यहाँ पे एक नोटिफिकेशन हमारे स्क्रीन पे आए, हमें यहाँ पे अब परमिशन देना है। तो सिंपली हमें यहाँ पे ओके पे प्रेस करेंगे तो ये कोड हमारा एक्टिवेट हो जाएगा एंड then इस कोड को फिर हम हटा लेंगे। जब ये दोनों कोड हमारा एक्टिवेट हो जाए, एक कोड है सॉरी एक कोड एक्टिवेट हो जाए तो हमें दूसरा कोड यूज करना है डाटा रिकवर का, ठीक है। तो आपको ये कोड को बारीकी से अपने फ़ोन में डाटा रिकवर के लिए ये कोड को आपको यूज करना होगा, ठीक है। तो ये कोड को जब आप लोग डायल करोगे अपने हैंडसेट में तब आपको फिर इस कोड को एक्टिवेट करना होगा, ठीक है। फिर से हम कॉल पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे फिर से एक नोटिफिकेशन आएगा। जब यहाँ पे ओके पे प्रेस करेंगे एंड then इस कोड को हटा लेंगे तो मैक्सिमम हमें यहाँ पे थ्री सेकेंड वेट करना होगा, ठीक है, थ्री सेकेंड। जब आपको लगे कि हमारा थ्री सेकेंड कंप्लीट हो गया है तब हमें यहाँ पे F R F R P unlocking code use करना है, star hash eight double nine और ये हैश। ये कोड को डायल करते ही आप एक इंजीनियर मोड के फाइल पे आओगे। इंजीनियर मोड के फाइल पे आने के बाद फ्रेंड आपको यहाँ पे एक यहाँ पे बहुत तरह का ऑप्शंस होगा, ठीक है। तो आपको वही ऑप्शन यूज करना है जिससे हमारा हैंडसेट अनलॉक हो सके। तो आपको सिंपली मैनुअल टेस्ट का ऑप्शन को ओपन करना है। जब मैनुअल टेस्ट का ऑप्शन ओपन कीजिएगा तो आपको यहाँ पे भी एक ऑप्शन दिखेगा डिवाइस का, तो आपको डिवाइस पे चले आना है। जब डिवाइस पे आप लोग आओगे तो आपको पहला यहाँ पे जायरोस्कोप का ऑप्शन दिखेगा, इस पे आपको क्लिक करना है। जायरोस्कोप पे क्लिक करते ही आपको फर्स्ट नंबर ग्राफ को ग्राफ को ओपन कर देना और ये लाइन जो देख रहे हो क्रॉस हो रहा है, ये आपका अनलॉकिंग हो रहा है। तो यहाँ पे हमें थोड़ा सा वेट करेंगे, फाइव सेकेंड कम से कम फाइव सेकेंड हम वेट करेंगे। जब फाइव सेकेंड कंप्लीट हो जाए तो इसे भी बैक कर लीजिएगा और यहाँ पे जायरोस्कोप सेल टेस्ट पे क्लिक कीजिएगा, टेस्टिंग होगा यहाँ पे, टेस्टिंग में यहाँ पे पास हो जाएगा। एंड then इसके बाद इसे भी बैक करेंगे एंड then data display को ओपन करेंगे और हमारा पूरा का पूरा डाटा हो वो हमारा कंप्लीट हो रहा है, यानी कि रिकवर हो रहा है। तो पूरा डाटा जब हमारा पूरा कंप्लीट हो जाए तब हम इसे बैक करेंगे, ऐसे वरना हम ऐसे ही छोड़ देंगे, ठीक है। जब ये ज़्यादा ना थर्टी हो जाए, थर्टी लाइन थर्टी या वन लाइन हो जाए कंप्लीट, इसे बैक कर लेना है। जायरोस्कोप पे क्लिक करना है, यहाँ पे देख रहे हैं स्टार्ट कर देंगे। स्टार्ट करते ही यहाँ पे सेंटेंस चेंज हो जाएगा। तो बस आपको होम बटन को क्लिक कर दीजिएगा तो आपका रियलमी का कोई भी फ़ोन हो आप घर बैठे ही अनलॉक कर सकते हो बिना डाटा डिलीट किए और बिना पैसा को वेस्ट किए। जैसा कि आप लोग देख रहे हो मेरा फ़ोन भी अनलॉक हो गया और मेरा कोई भी तरह का ऐप हो या इमेज हो या वीडियो कुछ भी डिलीट नहीं हुआ। I hope ये वीडियो अगर आपको पसंद आया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ ही बेल आइकन भी प्रेस कर लीजिएगा। Thanks for watching.